नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई है कि केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बड़ी अपडेट, 18 महीने के डीए एरियर के बाद फिटमेंट फैक्टर भी कंफर्म। तो दोस्तों हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों केंद्रीय कर्मचारियों के लिए एक बार फिर बड़ी खुशखबरी है। सरकार इस महीने फिटमेंट फैक्टर पर फैसला ले सकती है। इससे कर्मचारी की न्यूनतम बेसिक सैलरी बढ़ जाएगी। इसके लिए ड्राफ्ट तैयार किया जाएगा जिसे सरकार को शेयर किया जाएगा। यूनियन ने बड़ी अपडेट दी है। अगर सरकार इस पर सहमति बन-, बनाती है तो बावन लाख से ज़्यादा केंद्रीय कर्मचारी की बेसिक सैलरी में फिटमेंट फैक्टर के तहत इजाफा होगा। दोस्तों सरकार ने हाल ही में कर्मचारी के महंगाई भत्ते और महंगाई राहत में बढ़ोतरी की है। इसके बाद कर्मचारियों को जुलाई से बढ़े हुए महंगाई भत्ता और महंगाई राहत का लाभ मिलेगा। अब अगर इसमें बदलाव होता है तो कर्मचारी की न्यूनतम बेसिक सैलरी बढ़ जाएगी। फिटमेंट फैक्टर में बदलाव होते ही कर्मचारी की पूरी सैलरी पर असर दिखाई देगा। दोस्तों उम्मीद है कि फिटमेंट फैक्टर को लेकर अगले महीने तक बैठक हो सकती है। सरकारी कर्मचारी लंबे समय से फिटमेंट फैक्टर बढ़ाने की मांग कर रहे हैं। फिलहाल केंद्रीय कर्मचारियों को दो दशमलव पाँच सात प्रतिशत के हिसाब से फिटमेंट फैक्टर दिया जा रहा है, जिसे बढ़ाकर तीन दशमलव छह आठ गुना किया जा सकता है। दोस्तों आपको बता दें कि केंद्रीय कर्मचारी की सैलरी तय करने में फिटमेंट फैक्टर का अहम रोल होता है। फिटमेंट फैक्टर में बदलाव का मतलब है इसमें आपकी सैलरी पर असर पड़ेगा। दरअसल इसके आधार पर ही कर्मचारी की बेसिक सैलरी बढ़ाई जाती है। फिटमेंट फैक्टर को दो दशमलव पाँच सात से बढ़ाकर तीन दशमलव छः आठ करने पर मिनिमम बेसिक सैलरी अठारह हज़ार रुपये से बढ़कर छब्बीस हज़ार रुपये हो जाएगी। इससे पहले सरकार की तरफ से 2017 में एंट्री लेवल कर्मचारी की बेसिक सैलरी में बढ़ोतरी की गई, लेकिन इसके बाद इसमें किसी तरह का कोई बदलाव नहीं हुआ। फिलहाल केंद्रीय कर्मचारियों को न्यूनतम सैलरी के तौर पर अठारह हज़ार रुपये मिलते हैं, वहीं अधिकतम सैलरी छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये मिलती है। दोस्तों अगर सरकार फिटमेंट फैक्टर को तीन गुना करती है तो भत्तों को छोड़कर कर्मचारी की सैलरी अठारह हज़ार गुना में दो दशमलव पाँच सात छियालीस हज़ार दो सौ साठ रुपये हो जाएगी। वहीं अगर कर्मचारी की डिमांड मान ली जाती है तो सैलरी छब्बीस हज़ार गुना में तीन दशमलव छः आठ पचानवे हज़ार छः सौ अस्सी रुपये हो जाएगी और तीन गुना फिटमेंट फैक्टर होने पर सैलरी इक्कीस हज़ार गुना में तीन तिरसठ हज़ार रुपये होगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।